नमस्कार साथियों, 8 जुलाई का दिन है और यहाँ पे आपकी daily dose of current affair एक बार फिर से हाजिर है। उम्मीद यही करता हूं कि आज की daily dose of current affair से भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, आपको बहुत कुछ नया जानने को मिलेगा, कुछ एस्पेक्ट्स होंगे जो आपको समझने का भी मौका यहां पर मैं दूंगा। बहुत इंपॉर्टेंट है आज का daily current affairs क्योंकि यहाँ पे बहुत बढ़िया तरीके से सारी जो चीजें हैं उसको मैं संजो कर लाया हूं, उसको हम अंडरस्टैंड करेंगे। सो मेक श्योर करिए कि आप इसको अपनी लाइक्ड वीडियोस में जरूर ऐड कर लें ताकि बाद में भी आप इसको जाके आराम से रेफर कर पाएं and you can certainly take full advantage of this session ताकि आप रिवीजन के अंदर इसको इनकॉर्पोरेट कर पाएं। Having said that, make sure आप Akash Randev Testbook टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लें क्योंकि यहाँ पे सभी पीडीएफ्स आपको मिलेंगे, जो पेंडिंग पीडीएफ्स भी हैं वो भी आपको मिल जाएंगे। Don't worry about that, सभी पीडीएफ्स आपको यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे मिलते हैं, इसका आप खास ध्यान रखिएगा। Got it? Having said that, कल मैंने एक बड़ा मजेदार क्वेश्चन पूछा था। मैंने पूछा था कि केनिया की बात हो रही है क्योंकि केनिया में वो मिलेट की कॉन्फ्रेंस की हम बात कर रहे थे ना अगस्त में जो होनी है, तो मैंने कहा था केनिया के अंदर ऐसी कोई बॉडी का नाम बताओ, तो ऑफकोर्स वो बॉडी का नाम था UNEP, United Nations Environment Programme, जो कि 1972 में बनी थी और 50 साल इसने पूरे कर लिए हैं। और ये मैंने हिंट दिया था, लेकिन आपने उस हिंट को पिक करके आंसर दिया है, जैसे गिरधारी ने आंसर दे दिया है, अमित हैं, दीपक हैं, गौरव हैं, पंकज कुमार हैं, Om Prakash, Juhi, Mayank, Prasenjit, Jaideep Singh, then we have got Aryan, Kajal, Srishti, Uday, Abhay, Paresh and Itachi pop. सबने बहुत बढ़िया तरीके से आंसर दिया है, शाबाश, thank you so very much. Now having said that, आज का जो current affairs है उसको स्टार्ट करते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है ये जो मैं आपको स्टार्टिंग में बताने वाला हूं, बिकॉज आप सब लोग इसके बारे में सुन भी रहे हो, इसके बारे में बहुत ज्यादा न्यूज भी कवर कर रही है, और उसको मैं थोड़ा सा आपको समझाने की कोशिश करूंगा ये क्या मैटर है पूरा का पूरा। सबसे पहले आपको मैंने कल के current affairs में क्या बताया था, थ्रेड्स ऐप के बारे में बताया था। थ्रेड्स ऐप जो कि बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है, और थ्रेड्स ऐप किसका है, मेटा का है। मेटा मतलब ये मार्क जुकरबर्ग का, ये मैंने कल भी आपको बताया था। पहले तो आप ये समझो, कई लोग इसको क्या बोल रहे हैं, ट्विटर, ट्विटर किलर बोल रहे हैं, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि ट्विटर को, जो ट्विटर का सब्सक्राइबर बेस है वो इधर मूव कर रहा है। ऐसा हो सकता है ये फीचर दे दें क्योंकि इनके पास एक्सपीरियंस बहुत है सोशल मीडिया का। देखिए, इनमें और एलॉन मस्क में एक बहुत बड़ा अंतर है। Elon Musk is a big time techie, वो फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजीज पे काम करते हैं, वो इलेक्ट्रिक कार्स पे काम करते हैं, वो स्पेस टेक्नोलॉजीज पे काम करते हैं। लेकिन वहीं दूसरी ओर जब मैं मार्क जुकरबर्ग की बात करता हूं, he is a master of social media. Mark Zuckerberg के पास क्या है? He he owns WhatsApp.
तो आप ये मान के चलें कि व्हाट्सएप है इनके पास, फेसबुक है इनके पास, इंस्टाग्राम है, तो आप यहीं से, और फेसबुक का एक मैसेंजर है अलग से है वो ये, तो आप यहीं से अंदाजा लगाएं what all he has got. लेकिन वहां पे दूसरी ओर इलॉन मस्क के पास तो अभी सिर्फ ट्विटर है। Anyways what is more important, इसको ट्विटर किलर बोला जा रहा है और it is basically the top free app on Apple's app store in the UK US on Thursday, ऐसा यहां देखा गया। और सबसे हैरानी की बात यह है कि हमने देखा it has racked in more than 30 million, मतलब 3 crore plus sign ups within 18 hours of its launch. ये मजाक नहीं है, एक दिन से भी कम समय में 3 करोड़ लोगों ने इसके ऊपर एंट्री की और अभी तो कहा जा रहा है कि 44 मिलियन को भी ब्रीच कर गया है। तो what is more important is कि जिस तेजी से ये ग्रो कर रहा है, it is actually a big threat to Elon Musk owned Twitter. Elon Musk का जो ट्विटर है उसके लिए थ्रेट क्यों है? क्योंकि एक बहुत बड़ा कंपटीशन मार्केट में आ गया है। पहले तो ट्विटर का कंपटीशन नहीं था कोई भी, लेकिन अब ये एक बहुत बड़ा कंपटीशन जो है मार्केट में आया है। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि यहां पे बोला जा रहा है कि जो इंस्टाग्राम यूजर्स हैं उनका, उनकी मदद ली जा रही है मार्क जकरबर्ग के द्वारा और उनको यहां पे थ्रेड्स के ऊपर लाया जा रहा है, ऐसा यहां पे कहना है। तो ट्विटर ने थ्रेटन किया है कि हम मेटा को सू कर देंगे, कोर्ट में ले जाएंगे, और यहां तक कि जो एलेक्स स्पीरो है जो ट्विटर के लॉयर हैं बेसिकली, ऐसा कहा जा रहा है कि ये दिल बी सुइंग। तो आप ये मान के चले, हालांकि सीमाफोर ने रिपोर्ट किया था 6 जुलाई को कि भाई there is a letter which is sent to the Facebook parent CEO Mark Zuckerberg, लेकिन अभी इसके ऊपर काफी ज्यादा अटकलें लग रही हैं कि आगे क्या होगा। बट हमें ये चीज समझनी है कि what is the power of Mark Zuckerberg, what is the power of social media, ये जानना बहुत जरूरी है। Since he owns Instagram, Facebook Messenger, Facebook, WhatsApp, वो ऑलरेडी बहुत पावरफुल है और उनके लिए इसको सक्सेस करवाना इतना मुश्किल नहीं है। एक एग्जांपल है, एक व्यक्ति है वो बहुत एस्टेब्लिश्ड है और वो यूट्यूब चैनल बनाता है तो उसके एक दिन में 1 मिलियन सब्सक्राइबर भी हो जाते हैं। मैं एग्जांपल ले रहा हूं, मान लो M S Dhoni, M S Dhoni किसी सोशल मीडिया पे नहीं है। आज एम एस धोनी अगर यूट्यूब पे आएंगे तो एक दिन में उनके 1 मिलियन सब्सक्राइबर हो जाएंगे। लेकिन वहीं पर रैंडम कोई व्यक्ति अगर आता है उसकी इतनी जल्दी नहीं होते। यही एक यहां पे फर्क है। Mark Zuckerberg knows the maths, he knows the idea of social media. इस चीज को आप अंडरस्टैंड, आई होप आपने एक पूरा कंटेक्स्ट यहां पे समझा। अब जो यहां पे लीगल बैटल होगी वो हमारे लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है कि किस तेजी से थ्रेड्स ग्रो कर रहा है, जिसको ट्विटर किलर भी बोला गया। तो क्वेश्चन आ सकता है ट्विटर किलर किस ऐप को बोला गया? थ्रेड्स को बोला गया। आगे बढ़ता है। Now the next one I would like to talk about second Thomas Shoal. ये तो यहाँ पे ये जो सेकंड थॉमस शोल है जो हम यहाँ साउथ चाइना सी में देख रहे हैं, ये कहाँ पे स्पार्टली आइलैंड के नॉर्थ ईस्ट में पड़ता है।
यहाँ पे फिलीपींस के बेसिकली पास है। अब प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, इसको पहले तो अंडरस्टैंड करो। चाइना क्या करता है, चाइना एक नाइन डैश लाइन की बात करता है इस तरह से ये, और नाइन डैश लाइन की जब बात करता है तो वो क्या करता है, यहाँ पे जो भी आइलैंड्स है वो कहता है वो हमारे हैं। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो गई है, स्पार्टली आइलैंड के पास है। अब यहाँ पे इशू हुआ है कि फिलीपींस कोस्ट गार्ड जो है, इन्होंने चाइना के कोस्ट गार्ड को एक्यूज किया कि इन्होंने डेंजरस मैनूवर्स किया और इन्होंने हमें हरास किया है। चाइना ने बोला कि Philippines coast guard intruded into the water without permission. तो एक बहुत बड़ा स्टैंड ऑफ है चाइना और फिलीपींस के बीच में स्टार्ट हो गया। प्रॉब्लम क्या है नाइन डैश लाइन की, मैं आपको बताता हूं। देखिए ये जो इशू है ये आप देख सकते हैं one two three four five six seven eight nine, ये नाइन डैश लाइन्स है। इसके अंदर जो भी है आइलैंड्स वगैरह चाइना कहता है हमारे हैं। इस वजह से चाइना की वियतनाम के साथ भी झड़प होती है। यही एक रीजन है चाइना के फिलीपींस के साथ भी अभी झड़प हो रही है। ये एक रीजन है चाइना की मलेशिया के साथ भी होती है। इंडोनेशिया के साथ डायरेक्टली तो नहीं होती, लेकिन इंडोनेशिया भी ये क्लेम ये बोलता है कि what China is doing in the South China Sea is wrong. तो चाइना हमेशा से टेरिटोरियल एक्सपेंशन के ऊपर ध्यान देता है। वही एक रीजन है कि यहाँ पे वो बाकी कंट्रीज को परेशान करता है टाइम टू टाइम। आगे बढ़ता हूं, और यही रीजन है अरुणाचल प्रदेश में भी चाइना हमेशा क्लेम करता रहता है कि अरुणाचल प्रदेश हमारा है। एनीवेज अब ध्यान दीजिएगा, नीदरलैंड्स जो है एक बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है हॉकी में। It has won the FIH hockey pro league title. अब इनका ये सेकंड है, लेकिन अभी आपको बस ये पता होना चाहिए they have won this hockey title. अब पहले तो आप ये अंडरस्टैंड करो, ये जो प्रो लीग है, एफआईएच प्रो लीग है, it was started in 2019, फिर 2020 में हुआ, 21, 22, आप ये 2023, 24 की हम बात कर रहे हैं, जैसे अभी ये 2022, 23 की बात हुई है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एडिशन है, फोर्थ एडिशन है बेसिकली। अभी नेक्स्ट ईयर ये वाला होना है, तो इसको अभी के लिए हटा देते हैं। अब आप यहाँ पे नोटिस करना, देखिए इंडिया इसमें जीत नहीं पाया, बट इंडिया नंबर फोर पे आया है। नीदरलैंड्स इसको जीता है ग्रेट ब्रिटेन को हरा के, थर्ड प्लेस बेल्जियम की है और India is at number four. पहले तो आप ये बात याद रखें। हमारे लिए सिल्वर लाइनिंग ये है कि यहाँ पे सबसे ज्यादा गोल स्कोरर टूर्नामेंट का, यानी कि 18 गोल स्कोरर कौन है, हरमनप्रीत सिंह, जो कि इंडिया के हैं। ये आप याद रखिएगा, वेरी मच इंपॉर्टेंट। टूर्नामेंट के गोल स्कोरर जो है वो हरमनप्रीत सिंह है, ये आप याद रखना। तो it's actually a very important league of hockey these days, ये आपको पता होना चाहिए। हम लोग बात करें एफआईएच प्रो लीग की, ये फोर्थ टाइम हुआ है और इसमें नीदरलैंड्स ने जीत प्राप्त की है। समझ आया बेटे सारी चीजें यहाँ पे? तो यही आइडिया है जो आपको समझना है। नेक्स्ट में बात करूंगा, आजकल मेटावर्स बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग है, मेटावर्स बहुत न्यूज में रहता है, तो मेटावर्स से जुड़ी न्यूज है, लेकिन ये बहुत अटपटी न्यूज है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करना चाहूंगा पंजाब नेशनल बैंक की, यानी कि पीएनबी। उसने अनाउंस किया है to launch PNB metaverse. That's a very big thing. एक वर्चुअल ब्रांच होगी जो यूनिक बैंकिंग एक्सपीरियंस आपको देगा।
अब यहाँ पे क्या है, देखो मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं यहाँ पे, मतलब ये पीएनबी की पिक्चर्स नहीं, मैं एक बात कर रहा हूं। देखिए आपके जैसे अवतार्स जो हैं वो इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे, ये थ्री डी अवतार्स हैं। जैसे ये मान लो आप हैं, ये बैंकिंग स्टाफ है, तो आप क्या करोगे, आप अपने अवतार्स के थ्रू उनके साथ क्या करोगे, इंटरेक्ट करोगे। तो customer can explore various products, जो डिपॉजिट्स हैं, डिजिटल प्रोडक्ट्स हैं, वो देख सकते हैं। और कस्टमर जो है उनको वर्चुअल एनवायरनमेंट मिलेगा, अपने अवतार होंगे और थ्री डी एक्सपीरियंस दिया जाएगा। तो आपको ऐसा फील होगा, मतलब आप अपने स्क्रीन पे जब देखोगे कि आप वहां पर प्रेजेंट है, आपका जो अवतार है वो बैंक में प्रेजेंट होगा और वो ट्रांजैक्शंस कर रहा होगा। I know it sounds very weird in the first place, but that is absolutely true. तो ये आप याद रखना, जैसे आप ये देख रहे हो, ये भी क्या एक मेटावर्स है। तो metaverse actually is a reality now. मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछना चाहूंगा, एक बॉडी, नेशनल स्पोर्ट्स बॉडी, जिसने मेटावर्स को एक रियलिटी बनाया इंडिया में, उसका आप नाम बताएंगे। नेशनल स्पोर्ट्स बॉडी, मतलब एक स्पोर्ट्स है उसकी एक नेशनल बॉडी है जो उसको रेगुलेट करती है इंडिया में। कौन सी वो बॉडी है जिसने मेटावर्स इंडिया में इंट्रोड्यूस किया कि भाई स्पोर्ट्स के अंदर भी मेटावर्स हो सकता है, मतलब ऑफकोर्स ऑडियंस के लिए, प्लेयर्स तो नहीं करेंगे, ऑडियंस के लिए भी मेटावर्स हो सकता है। That's very much important. और आजकल तो ई स्पोर्ट्स भी शुरू हो गया है, ई स्पोर्ट्स को भी मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस मिल रही है। तो आप कह सकते हैं कि धीरे धीरे बहुत ज्यादा चीजें बदल रही हैं, चीजें चेंज हो रही हैं, in a very different manner ये इवॉल्व हो रही हैं, ये हमें ध्यान में रखना है। आगे बढ़ते हैं बेटे, हम लोग बात करते हैं एक ट्राइब की जिसको हम बोलते हैं गुट्टी कोया ट्राइब। ये कोया भाषा भी बोलते हैं, इनकी कोया लैंग्वेज है, कोया इनकी क्या है, लैंग्वेज है। एनीवेज, अब एक इनकी प्रैक्टिस है जो बहुत न्यूज में थी, they erect stone memorials in event of death of their three most important people. जैसे फिजिशियन है, उनका डॉक्टर है, कोई प्रीस्ट है, या फिर विलेज का लीडर है। तो इसीलिए जैसे आंध्र प्रदेश छत्तीसगढ़ बॉर्डर अगर आप देखते हो, ये वाला एरिया जो है, ये आंध्र प्रदेश छत्तीसगढ़ बॉर्डर है, यहाँ पे इवन तेलंगाना में भी आपको देखने को मिलेंगे, उड़ीसा में भी देखने को मिलेंगे। ये जो जोन है, ये चार चार स्टेट्स का जो जंक्शन है, यहाँ पे यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। पोड़ू एक शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, जैसे पेड़ काट दिया उसके बाद ये वहां पे एग्रीकल्चर करते हैं, फिर उसको काटते हैं। ये एक बहुत शानदार इनकी कल्टीवेशन प्रैक्टिस है। ये आप देख सकते हो, इस तरह से स्टोन मेमोरियल्स वगैरह बनाते रहते हैं from time to time. What is more important is कि यहाँ स्टेट्स आपको पता होनी चाहिए। तो they are considered in Telangana, Andhra Pradesh, Chhattisgarh and Orissa. In states के अंदर आपको इनकी कंसिडरेशन देखने को मिलेगी। जो आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ बेल्ट है ये, यहाँ पे तो काफी आपको देखने को मिलते हैं। This is what we need to understand.
समझ में आया जी? इतना सिंपल पॉइंट्स हैं जो मैं आपको बता रहा हूं, कोई बहुत ज्यादा टफ चीजें ये नहीं है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मैं बात करना चाहूंगा, इंडियन नेवी ने अपना मार्चिंग कंटिंजेंट भेजा है फ्रांस में, वो पहुंच चुका है, लेकिन वहां पे इवेंट जो है असली वो है फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई को। 14 जुलाई 2023 को एक बहुत बड़ा इवेंट है जिसको बोलते हैं Bastille Day parade at Paris होगी वो। तो 7 दिन पहले ही वहां पहुंच गए हैं, 7-8 दिन पहले। तो बात आती है कि जी बेसिल डे परेड जो है वो इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, क्या उसकी रेलेवेंस है, ये मैं आपको पहले तो बताना चाहूंगा। तो ये लोग हैप्पी बेसिल डे करके ऐसे मैसेजेस भी भेजते हैं फ्रेंच एक दूसरे को। कब भेजते हैं? फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई को। किसी को अगर थोड़ा सा भी अंदाजा है वर्ल्ड हिस्ट्री का तो 14 जुलाई 1789 में क्या हुआ था? फॉल ऑफ बेसिल एक इवेंट हुआ था, फॉल ऑफ बेसिल। अब फॉल ऑफ बेसिल के लिए इतने खुश क्यों थे ये आप समझो। When I talk about the Bastille, Bastille was a symbol of royal absolutism. तानाशाही का एक सिंबल था फ्रांस में, एक बहुत बड़ा किला था जहां पे उन लोगों को रखा जाता था जो राजा के खिलाफ विरोध करते थे। तो जब फॉल ऑफ बेसिल हुआ, जब बेसिल का किला गिरा तो बोला गया कि अब राजा की तानाशाही का ये एंड है। इसीलिए ये जो फ्रेंच रेवोल्यूशन की कभी हम बात करते हैं वर्ल्ड हिस्ट्री में, तो आप याद रखिएगा उसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट कड़ी होती है फॉल ऑफ बेसिल। ये आपको थोड़ा सा समझना है। That's the point you got to understand. Is that clear और नॉट? तो ये मैं आपको यहां पे बताना चाह रहा हूं, सिंपल है। तो बस ये याद रखना है, इसीलिए 14 जुलाई का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंच रेवोल्यूशन के हिसाब से। तो 1789 की इवेंट को ही ये दोबारा से सेलिब्रेट कर रहे हैं, ये आप ध्यान में रखें। आगे बढ़ते हैं। अब एक बहुत मजेदार ये न्यूज आइटम है, ये मैं आपको बताना चाहूंगा। देखिए, नीदरलैंड तैयार है एक चीज के लिए जो बहुत बड़ी चीज है वैसे तो। नीदरलैंड ने बोला है कि we will return the treasures which which are which have been looted from Sri Lanka and Indonesia in colonial period. देखिए, बहुत सारी कंट्रीज ने बहुत सारी कॉलोनीज बनाई, ब्रिटेन की इंडिया और बहुत, बहुत सारी कंट्रीज कॉलोनी थी। उसी प्रकार से इन्होंने भी जो डच थे इन्होंने रूल किया। तो आप ये नोटिस करें कि इनके पास बहुत सारे आर्टिफैक्ट्स हैं, बहुत महंगे महंगे आर्टिफैक्ट्स हैं इंडोनेशिया, श्रीलंका से और भी कई कॉलोनीज के, जो कि ये वापस करने के लिए तैयार हैं। अब ये बहुत बड़ा इवेंट क्यों है? क्योंकि इंडिया के बहुत सारे आर्टिफैक्ट्स ब्रिटेन में पड़े हुए हैं। वहां पे आप अगर देखते हो उनके म्यूजियम्स, तो वहां पे पूरे एशिया से अलग अलग कंट्री से जो आर्टिफैक्ट्स ले जाए गए वो पड़े हुए हैं। तो सवाल ये उठता है कि क्या वो भी वापस करेंगे उनको? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। एनीवेज, मैं ये म्यूजियम का नाम बता देता हूं आपको। रिस्क म्यूजियम है, एक बहुत इंपॉर्टेंट म्यूजियम है और ये 1798 में स्टैब्लिश हुआ था, तो 200 साल से भी पुराना ये म्यूजियम है और यहाँ पे इस तरह के बहुत आर्टिफैक्ट्स पड़े हुए हैं। तो ये आप याद रखिएगा, 1798 का म्यूजियम है, कहाँ पे? ऑफकोर्स नीदरलैंड्स में है। तो ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। कौन से मैं बात कर रहा हूँ? रिक्स म्यूजियम की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। सिंपल पॉइंट this is. तो I don't think मतलब यहाँ पे कोई बहुत ज्यादा टफ चीज होगी, ये बहुत बेसिक सी चीज है। आगे हम लोग बात करेंगे बेटे लीगो की, मैं बात करना चाहता हूँ LIGO. When I talk about LIGO, ये इसकी फुल फॉर्म कई बार एग्जाम में आती है, पहले तो आप ये ध्यान में रखो, laser interferometer gravitational wave observatory. ये तो इंडिया में ये ऑपरेट करेगी, ऑफकोर्स यूएस में तो दो ऑपरेशनल है ही हैं, इंडिया में ऑपरेट करेगी at Hingoli district in Maharashtra. तो महाराष्ट्र की हम जब बात करते हैं वहां पे ये हिंगोली है, वहां पे ये आएगी। तो मैं मैप दिखा रहा हूं ताकि आपको याद रहे। तो मुंबई के लगभग 450 किलोमीटर ईस्ट है ये, और लगभग 2600 करोड़ जो है इसके ऊपर खर्चा किया जाएगा, जिसको अप्रूव कर दिया गया है, government has cleared this fund, और महाराष्ट्र में आएगी, ग्लोबल नेटवर्क का पार्ट बनेगी। इतना बस आप याद रख लो अभी के लिए, you have to be understanding this point very very important. तो हमें मतलब सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड जो चीजें हैं उनको ध्यान में रखना है, और उसी से पूर्ण रूप से जो क्लैरिटी है वो हमें मिलेगी। Is that clear और not? Everyone has to be understanding these points very very clearly. तो मैं किसकी बात कर रहा हूं यहाँ पे? लीगो की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं। अब देखो, नोबेल प्राइज भी ग्रेविटेशनल वेव के लिए मिला था 2017 में, जो नोबेल प्राइज था फिजिक्स के लिए वो इसी के लिए मिला था। तो ये कुछ इस तरह से हम लोग यहाँ पे देखते हैं, लेजर बीम स्प्लिट होती है, यहाँ पे डिटेक्टर्स भी होते हैं, लेजर का सोर्स होता है। कुल मिला के जो ग्रेविटेशनल वेव्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि हम लोग जो अर्थ का ओरिजिन है उसके ऊपर और ज्यादा स्टडी इससे करते हैं। मेन बात ये है, इसीलिए ये जो एक्सपेरिमेंट्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं इंटरनेशनल लेवल पे देखूं तो we have got LIGO in US, जैसे हैनफोर्ड है, लिविंगटन है, इवन ये जियो 600 जो यूरोप में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब लीगो इंडिया आ रहा है, तो ये पूरा नेटवर्क है। आप देखो अफ्रीका में कोई नहीं है, साउथ अमेरिका में कोई नहीं है, चाइना में नहीं है, तो ये बहुत बड़ी बात है। ऑस्ट्रेलिया में नहीं है, इंडिया में आना लीगो का एक बहुत बड़ी जीत है हमारे लिए, जो हमारी साइंटिफिक कम्युनिटी है उसके लिए एक बहुत बड़ी जीत है। अभी भी हम लोग काफ़ी मेहनत कर रहे हैं इसके ऊपर, लेकिन और ज़्यादा इसके ऊपर रिसर्च होगी जब ये कंप्लीट हो जाएगा। कहाँ पे? हिंगोली महाराष्ट्र में। बस ये आप याद रख लेना कि कहाँ पे इंडिया का लीगो स्टार्ट हो रहा है, we have to understand. Clear? तो इसकी फुल फॉर्म बहुत important, laser interferometer gravitational wave observatory. Now having said that, एक छोटा सा क्वेश्चन है मेरे पास आपके लिए। ये तो मैंने लीगो की बात की, अगर मैं बात करता हूं इंडिया बेस्ड न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी, बस आप ये बताएंगे कौन सी प्लेस है इंडिया में। हालांकि वो भी अभी विवादों में घिरी है कि वहां बनेगी कि नहीं बनेगी, लेकिन कहां पे अप्रूवल मिला है इंडिया बेस्ड न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी का, ये आप बताएंगे। हालांकि लीगो से एज सच एसोसिएटेड नहीं है, लेकिन ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेटरी है जिसके बारे में बात हो रही थी, काफी चर्चा इसकी हो रही थी, लेकिन अभी वहां पे ये थोड़ा सा फंसी हुई है अप्रूवल्स वगैरह में, वो बन जाएगी, देखते हैं। ये आप प्लीज कमेंट करके बताइएगा। एक ये क्वेश्चन मैंने जो एक पहले पूछा था, दोनों क्वेश्चंस जो है वो आप मुझे यहाँ पर बताएंगे। सॉर्टेड। एक तो मैंने वो पूछा था कि मेटावर्स कौन सी स्पोर्ट्स की बॉडी ने किया स्टार्ट, और एक ये मैं पूछ रहा हूँ। Is that clear to you guys? Having said that, AFCAT का जो अचीवर्स बैच है वो लाइव हो चुका है। If you have not joined it you can join it. और मैं आज फिर से 12 बजे लाइव आने वाला हूं इसी चैनल पे, जहां पे हम लोग रिवर्स को कंप्लीट करेंगे। रिवर्स का एक तो कर लिया था हमने, उसको हमने बढ़िया से कंप्लीट करना है, पहली बात। दूसरी बात, today is the last day, आज लास्ट डे है इस ऑफर का, so you can certainly use the code जोश और आप अच्छा खासा डिस्काउंट ले सकते हैं if you preparing for CDS, AFCAT या CAPF या all the exams. Today is the last day, so make sure you take full advantage of this. Akash Testbook को ज्वाइन करना ना भूलें ताकि आपको पीडीएफ टाइम से मिल जाए। That's very much important. Of course session को लाइक करें, शेयर करें और जो आंसर है उसको कमेंट मत भूलिएगा करना, बिकॉज उसी से जो है आपका जो नाम है वो पब्लिश किया जाता है अगले सेशन में और इससे पता चलता है कि आप कितना सीरियसली सेशंस को ले रहे हैं। आई होप इस सेशन ने भी आपको काफी क्लैरिटी दी है चीजों के प्रति और इसी प्रकार से आगे बढ़ते रहें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।